सफदरगंज स्टेशन, ये लखनऊ फैज़ाबाद रेलखंड जो है, बाराबंकी जंक्शन से आगे जब आप फैज़ाबाद की दिशा में बढ़ेंगे तो सफदरगंज स्टेशन आता है। ये ज़िला बाराबंकी में ही है और फैज़ाबाद रेलखंड का जो दोहरीकरण का काम है, लखनऊ फैज़ाबाद रेलखंड का, वो बाराबंकी जंक्शन तक, जो बाराबंकी जंक्शन है उत्तर रेलवे में आता है लखनऊ के हमारे, वहाँ तक डबल लाइन है। उसके आगे का काम अभी बहुत प्राइमरी स्टेज में है और मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर भी कंक्रीट के स्लीपर्स इकट्ठा हो गए हैं, आप देख सकते हैं। और दोहरीकरण का कार्य धीरे धीरे फैज़ाबाद तक पूरा होगा और 2020 जो आने वाला साल है, कुछ कार्य में गति आएगी। तो अंदर चल के हम देखते हैं क्या हालचाल है सफदरगंज स्टेशन का। ये बाहर का एरिया है, बहुत छोटा सा यहाँ पे कस्बा है ये, और मुख्य फैज़ाबाद रोड से काफ़ी अंदर ऊपर आप देख सकते हैं सोलर पैनल लगे हुए हैं, सौर ऊर्जा। और ये बाहर का इधर एरिया है इसका, courtyard, parking area, circulating area जिसको आप कहते हैं। तो बहुत छोटा सा कस्बा है और अंदर चल के देखते हैं हम स्टेशन के क्या हाल है। ये अंदर से सफदरगंज स्टेशन, यहाँ पर फ़िलहाल अभी तीन ट्रैक हैं। जब एक्सपेंशन होगा और ट्रैक पड़ेंगे तो इधर का प्लेटफॉर्म जो है ये शिफ्ट किया जाएगा। काफ़ी कुछ तोड़फोड़ होगी यहाँ पर क्योंकि ट्रैक्स बढ़ जाएंगे तब। अभी सिंगल लाइन है, दो लूप लाइन्स हैं यहाँ पर। ये मेन रन थ्रू लाइन है, बीच में छोटा स्टेशन है, छोटा सा टिन शेड है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये सामने फिर फैज़ाबाद जंक्शन की दिशा हो जाएगी, अयोध्या जंक्शन जो रेलगाड़ी जाती हैं। और बनारस जाने का लखनऊ से ये भी एक रूट है, जो बाकी के दो रूट हैं उसमें सबसे पहले सुल्तानपुर होकर के जो डबलिंग और इलेक्ट्रिफिकेशन का काम हुआ वो सुल्तानपुर होकर के हुआ। उसके बाद अभी फ़िलहाल रायबरेली वाला जो रेलखंड है उस पर कार्य चल रहा है, दोहरीकरण का वो पूरा भी नहीं हुआ है, इलेक्ट्रिफिकेशन हो गया है और डबलिंग और इलेक्ट्रिफिकेशन का काम अभी चल रहा है। और बछरावां से आगे अभी धीरे धीरे जो कुंदनगंज है वहाँ तक डबल लाइन हो गई है, उसका सीआरएस इंस्पेक्शन अभी होगा। उसके बाद फिर आगे हरचंदपुर होते हुए रायबरेली जंक्शन तक दोहरीकरण का काम और फिर आगे प्रतापगढ़ की साइड में अभी काम चल रहा है। तो उसमें अभी एक साल का समय आप मान के चलिए लग जाएगा। और और यहाँ पर अभी कार्य शुरू भी नहीं हुआ है जैसा आप देख सकते हैं। और रास्ते में भी जो ट्रैक अभी आ रहा है कहीं पर कोई कार्य नहीं हो रहा है। अभी थोड़ी बहुत जो भी पेड़ों की छटाई वगैरह हो रही है जो ठेकेदार कर रहे हैं काम जगह जगह, वो भी पार्ट्स में हो रहा है, टिडबिट्स में।
दो प्लेटफॉर्म्स हैं Safdarganj स्टेशन पर और अभी यहाँ पर क्योंकि रेलगाड़ियाँ जो हैं वो अभी बहुत लिमिटेड हैं। फैज़ाबाद रूट पर रेलगाड़ियों की संख्या जो है वो कम है। अपेक्षाकृत जो रेलगाड़ियाँ बरस्ता सुल्तानपुर जाती हैं और रायबरेली होके जाती हैं, उस पर बहुत वीआईपी ट्रेन्स हैं, जो बहुत सुपरफास्ट ट्रेन्स हैं, वो उसी रास्ते जाती हैं। और पहले लखनऊ से तीनों रास्ते जो आते थे, जो चौथा रास्ता है वाराणसी का, बरस्ता गोरखपुर, वो बहुत लंबा रास्ता है। और हावड़ा का भी वो बहुत लंबा रास्ता है, जिससे बाग एक्सप्रेस जाती है हावड़ा, जो काठगोदाम से आती है, एक तीस उन्नीस, एक तीस बीस उसका नंबर है। वो हावड़ा जाने का सबसे लंबा रूट है लखनऊ से बरस्ता गोरखपुर, गोंडा जंक्शन होते हुए। और वैसे ही कृषक एक्सप्रेस वाराणसी जो जाती है, वो भी वही रूट लेती है, गोरखपुर वाला, वो बहुत लंबा रूट है। वो चौथा एक वैकल्पिक रूट है जिसको हम कह सकते हैं वाराणसी जाने का। चार रास्ते लखनऊ से हैं, जिसमें सबसे लंबा बरस्ता गोरखपुर है। जो हमारे तीन मेन रूट हैं वाराणसी जाने के, उसमें सबसे पहले जैसा मैंने आपको बताया कि सुल्तानपुर होकर के जो रूट था उसका विद्युतीकरण का कार्य हुआ। उसके बाद अभी जो चल रहा है वो रायबरेली वाला सेक्शन है। उसके बाद अब जो नंबर लगेगा वो फैज़ाबाद होकर के जो अयोध्या होते हुए वाराणसी जाती हैं रेलगाड़ियाँ। अब इस रेलखंड का नंबर आने वाला है 2000। ये सफदरगंज स्टेशन की समय सारणी आप देख सकते हैं। यहाँ पर तीन सवारी गाड़ियाँ हैं और दो एक्सप्रेस ट्रेन्स का यहाँ पर ठहराव है, जिसमें देहरादून हावड़ा दून एक्सप्रेस भी है और लखनऊ वाराणसी, लखनऊ फैज़ाबाद, जम्मू तवी, कोलकाता। यहाँ पर आप देख सकते हैं आने जाने वाली गाड़ियों का जो समय सारणी है ये दी हुई है। पांच गाड़ियों का ठहराव है यहाँ फिलहाल। छोटा सा स्टेशन है बाराबंकी जिले में, उत्तर रेलवे। आज धूप भी बहुत हल्की है, एक तो उत्तर भारत में जो शीतलहर चल रही है, कोहरा बहुत चल रहा है। और यहाँ पर जब स्टेशन से हम आगे बढ़ते हैं यहाँ पर तो आप देख सकते हैं इस साइड में अभी एक लूप लाइन और डाली गई यहाँ पर। तो ये सामने देखिए कंक्रीट के स्लीपर्स जो हैं आने शुरू हो गए हैं। ये बाहर का दृश्य है और कोहरा जैसा फिर पड़ने लग गया है। तीन बज चुके हैं तो बहुत जल्दी अब अंधेरा भी होने लगता है। सर्दियों में थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, तो थोड़ा संयम बनाए रखें आप, क्योंकि चैनल पर वीडियो जल्दी जल्दी अपलोड नहीं हो पाएंगे, क्योंकि बहुत कोहरा पड़ रहा है, गलन बहुत है। एक तो रोशनी अच्छी नहीं होती तो फिर वीडियोस भी अच्छे नहीं बनते हैं। आने जाने में भी दिक्कत होती, बहुत सी रेलगाड़ियाँ कैंसिल चल रही हैं, समय से नहीं चल रही हैं। मैं भी यहाँ अपने साधन से आया हूँ, क्योंकि मुख्य फैज़ाबाद रोड से ये स्टेशन तकरीबन तीन चार किलोमीटर अंदर है। तो ये आप देखिए कंक्रीट स्लीपर Safdarganj Station के ऊपर, जिधर पुराना माल गोदाम टाइप का था, एक छोटी सी स्ट्रक्चर पीछे आप देख रहे हैं, यहाँ पर ये ढेर हैं।
और उसके बाद धीरे धीरे और सामान आ रहा है तो फिर इसके अलाइनमेंट वगैरह जब बनेगा और पैदल पुल भी अभी यहाँ पर नहीं आप देख सकते हैं सफदरगंज स्टेशन पर तो फिर वो धीरे धीरे काम होगा। और लगभग दो से तीन वर्ष 2020 से अगर हम इसकी शुरुआत माने, अगर होती है काम की, ये सफदरगंज स्टेशन है, साइन बोर्ड इसका, तो यहाँ से सफदरगंज स्टेशन जो है तकरीबन हम 17-18 किलोमीटर बाराबंकी से आगे आगे होंगे, 20 किलोमीटर लगभग बाई रोड हम आए हैं और ट्रैक का भी रूट इतना ही होगा लगभग 20 किलोमीटर अप्रॉक्सीमेट आप मान लें। तो यहाँ पर अभी पैदल पुल भी नहीं बना, आप देख सकते हैं फुट ओवर ब्रिज नहीं है, क्योंकि पांच गाड़ियां ही ठहरती हैं, दबाव नहीं है अधिक। तो बाद में जब सुपरफास्ट ट्रेन यहाँ से रन थ्रू होंगी और गाड़ियां बढ़ेंगी, डबल लाइन हो जाएगी, तो बाद में हो सकता है यहाँ पर एक पैदल पुल भी बनाया जाए और होना चाहिए, क्योंकि स्टेशन है, दो प्लेटफॉर्म्स हैं यहाँ पर, तो एक पैदल पुल यात्रियों की सुरक्षा के लिए वो ज़रूर बनाया जाना चाहिए रैंप के साथ, जैसे मोहिबुल्लापुर वगैरह में उधर बन गए सीतापुर सेक्शन पर, यहाँ भी बनेंगे, जिससे दिव्यांग हैं या जो और भी जो हमारी एल्डरली जो लोग हैं, वृद्धजन हैं, महिलाएं हैं, तो कोई प्रेग्नेंट वुमेन है, तो उसको कूदना ना पड़े ट्रैक पे और वो फुट ओवर ब्रिज से दूसरे प्लेटफॉर्म पर जाकर रेलगाड़ी को पकड़ सकता है। तो पैदल पुल वगैरह भी बनेंगे निश्चित ही जब ये डबल लाइन का काम शुरू होगा वर्ष 2020 में, इसको आप मान के चलें, क्योंकि अभी जो स्टेटस है इसमें कहीं पर भी कोई खास विशेष ऐसा काम नहीं हो रहा है लखनऊ फैज़ाबाद रेलखंड पर, जिस पे अभी हम आपको कुछ अपडेट दें, क्योंकि कार्य अभी शुरुआत उसकी हो रही है, चीज़ें इकट्ठा हो रही हैं, थोड़ी बहुत अलाइनमेंट में जहां पेड़ वगैरह आ रहे हैं, कटाई छटाई हो रही है फैज़ाबाद की दिशा में, और बाकी अभी मैं आपको आगे भी दिखाता हूँ क्या सूरत हाल है ट्रैक पर, दूसरे स्टेशन से भी आपको कवरेज देता हूँ। तो ये एक छोटा सा अपडेट सफदरगंज स्टेशन से था लखनऊ फैज़ाबाद रेलखंड पर दोहरीकरण के चलते, क्योंकि इलेक्ट्रिफिकेशन तो बाद में होगा, पहले डबलिंग का जो काम है वो दिखाई पड़े, शुरुआत हो। तो तीन वर्ष का आप समय यहाँ से मान के चलिए, लगभग 2023 से पहले तो किसी हालत में संभव नहीं है, क्योंकि 100 किलोमीटर के लंबा रेलखंड है ये। दो साल तो बिल्कुल मान के चलिए, और रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के साथ अगर आप सोच रहे हैं तो तीन साल, अगर 2020 में फंड्स आते रहे, काम चलता रहा बिना रुके, तो तीन वर्ष लग जाएगा कम से कम, जो मेरा अपना आकलन है, अपना मेरा अंदाज़ा है। तो ये सफदरगंज स्टेशन से एक छोटा सा अपडेट लखनऊ फैज़ाबाद रेलखंड पर TRAINS AND TRAVEL में।